देखिए आज कल सब कुछ online हो गया है सब कुछ digital हो गया है तो ऐसी स्तिती में बहुत साई लोग मुझसे पूछते हैं कि सर हमारे दूआ क्लिक किया हुआ screenshot क्या court में admissible होगा या नहीं होगा तो उसी चीज को मैं आज आपको बता दूँ अगर हमारी कोई WhatsApp चैट है और हमने उ फोन नमबर हो लिखा हुआ उसका नाम ना हो जब आपने screenshot लिया हो तो उसका सिर्फ नाम ऊपर नाम ना हो के नमबर उ फोन नमबर जिससे अगर court को लगता है उसे चैट कराना चाहती है तो उससे चैक करा लेगी दूसरा screenshot के साथ साथ आपके पास आपके phone में वो present भी होनी चाहिए चीज क्योंकि digital जैसे चीज हो गई है तो कोई भी digital screenshot भी create कर सकता है तो उसको ही check करने के लिए quote आप से phone पर कह भी सकती है कि आप उसको दिखाओ कहां पर उसने बोला है तो आप इस चीज का ध्यान लखे कि अगर आप कोई भी screenshot ले रहे हैं तो उसका नाम ना हो उसका phone number हो screenshot लेते समय दूसरा वह आपके फोन में physical चीज प्रेजेंट भी होनी चाहिए धन्यवाद